Brought you by BPCL Bharat High Star Cooking Stove.
Bharat High Star Stove. Save more, serve more.
नमस्कार, biz tak देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ डॉक्टर तन्वी सिन्हा। भारत में Mutual Fund का लगातार विस्तार हो रहा है। हर महीने नए ग्राहक Mutual Fund को अपना इन्वेस्टमेंट ऑप्शन बना रहे हैं। Mutual Fund हाउसेस का एसेट मैनेजमेंट का दायरा भी लगातार बढ़ रहा है। ऐसे में biz tak लगातार आपको Mutual Fund से जुड़ी जानकारियां देता आया है। आज भी Fayde ke Fund में हम अपने एक्सपर्ट के जरिए आपको Mutual Fund की बारीकियों से अवगत कराएंगे। तो चलिए स्वागत करते हैं हमारे आज के एक्सपर्ट का। हमारे साथ आज जुड़े हैं राहुल जैन जी, आप प्रेसिडेंट एंड हेड हैं नुवामा वेल्थ के। राहुल जी, सबसे पहले तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि क्या महंगाई को बीट करने के लिए इन्वेस्टमेंट का सबसे सेफ और बेस्ट ऑप्शन Mutual Fund को माना जा सकता है?
सो, देखिए तन्वी जी, अगर आप India का इन्फ्लेशन देखें जो साढ़े छः टका चल रहा है, और फिर जनरली जो लोग इन्वेस्ट करते हैं एफडी जैसे प्रोडक्ट में, जहां पर अगर आप इन्फ्लेशन और टैक्स को बीट करें तो नेगेटिव रिटर्न्स ही आते हैं। तो उसको नजरिए में रखते हुए इक्विटी Mutual Funds जैसे लार्ज कैप की कैटेगरी, उसने लास्ट दस साल में चौदह टके का रिटर्न दिया है।
जी। हम्म।
तो Mutual Fund एक बहुत ही अच्छा तरीका है जिससे आप महंगाई और इन्फ्लेशन को अच्छी तरह बीट कर सकते हैं, और फिर over a longer period of time, लंबे अरसे के बीच में आप अच्छी वेल्थ भी क्रिएट कर सकते हैं। तो इस हिसाब से देखा तो Mutual Fund अच्छा, एक काफी अच्छा तरीका है to generate wealth over a longer period of time.
जी, यहाँ पर हम ये भी सुनते हैं लगातार कि SIP में आपने भी जैसे कि बताया कि एक औसतन जो हम मानते हैं तेरह से चौदह परसेंट रिटर्न तो मिल ही जाता है अगर Mutual Fund में हम इन्वेस्ट करते हैं। तो क्या पिछले साल भी हमने जिस तरीके से देखा कि लगातार इन्वेस्टर्स की जो संख्या है Mutual Fund में वो बढ़ती जा रही है, तो इस साल भी ग्रोथ उसी रफ्तार से आगे बढ़ेगी और जो रिटर्न है वो भी आपको क्या लगता है कि इस, इस साल यानी कि दो हज़ार चौबीस में रिटर्न भी उसी एवरेज के हिसाब से रहेगा?
तो आप देखिए, India में एक बहुत ही बड़ा ट्रेंड चल रहा है फाइनेंशियलाइजेशन का है। जो लोग पहले रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते थे, एफडी में इन्वेस्ट करते थे, गोल्ड में इन्वेस्ट करते थे एज एज मेजोरिटी, वही एक तरीका था इन्वेस्टमेंट करने का। वो अब चेंज हो रहा है। उसके वो जो चेंज हो रहा है उसके कारण लोग अब Mutual Fund में काफी मूव कर रहे हैं, और India काफी बड़ी सेवर्स इकोनॉमी है। India में लोग बहुत पैसा सेव करते हैं। तो जैसे जैसे वो एसेट क्लास से मूवमेंट हो रहा है, तो Mutual Fund एक बहुत अच्छा तरीका है जहां लोग, प्राइम तरीका है जहां लोग इन्वेस्ट करने की कोशिश कर इन्वेस्ट कर रहे हैं।
हम्म।
तो उसके कारण users, number of people investing in mutual fund, जितने लोग Mutual Fund में पैसा डाल रहे हैं वो सब बढ़ता रहेगा फॉर श्योर। रहा आपका सेकंड सवाल uh, कि क्या सेम रिटर्न आती रहेंगी, मान अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर आप India का जीडीपी देखेंगे तो नॉमिनल जीडीपी कुछ बारह से तेरह टका परसेंट का ग्रो करता है, और Mutual Fund और निफ्टी ने भी कुछ नॉमिनल उतना ही रिटर्न दिया है।
हम्म। हम्म।
ये कहना बड़ा मुश्किल कि अगले साल सेम रिटर्न आएगा कि नहीं आएगा बिकॉज़ लास्ट दो साल बहुत ही बढ़िया रहे हैं, बहुत ही अच्छे रहे हैं रिटर्न्स पॉइंट ऑफ़ व्यू से। तो हो सकता है एक साल ऊपर नीचे हो बट लॉन्ग टर्म में नेक्स्ट चार पाँच साल का अगर आप लेके चलें, और मैं हमेशा बोलता हूँ कि Mutual Fund में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं SIP में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म सोच के इन्वेस्ट कीजिए। तो अंडरस्टैंडिंग ये है कि आपका बारह परसेंट से ऊपर रिटर्न बनना ही चाहिए।
जी। आ, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि अगर कोई 25 से 30 साल का व्यक्ति है और वो लंबे वक्त के लिए Mutual Fund में इन्वेस्टेड रहना चाहता है तो उसका पोर्टफोलियो मिक्स किस तरह का होना चाहिए? जैसे कि अगर हम बात करें इक्विटी, डेट या हाइब्रिड फंड का एलोकेशन वो अपने पोर्टफोलियो में किस तरीके से करे?
तो जैसे कोई पच्चीस साल का है और जैसे जो आपका क्वेश्चन है वो मोस्टली इस पे है कि उसका एसेट एलोकेशन कैसा होना चाहिए। तो एक बहुत इजी थंब रूल है कि सौ माइनस आपकी उम्र can be your equity portfolio आपका इक्विटी पोर्टफोलियो हो सकता है। पाँच से दस टका आपका गोल्ड हो सकता है और बाकी बैलेंस डेट हो सकता है। तो अगर आप सपोज़ पच्चीस साल के हैं तो पचहत्तर परसेंट इक्विटी पोर्टफोलियो हो जाएगा, बीस से पंद्रह परसेंट डेट पोर्टफोलियो हो जाएगा, पाँच से दस परसेंट गोल्ड हो जाएगा। ऐसे आप इस एसेट क्लास में अपने पोर्टफोलियो को डिवाइड कर सकते हैं और देन आप इसको Mutual Fund bonds डेट के लिए और गोल्ड भी Mutual Fund में अवेलेबल है ईटीएफ में भी अवेलेबल है, वहाँ से इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसको ऐसे देखना चाहिए और फिर जब आपने इक्विटी का डिसाइड के लिए पचहत्तर टका करना है तो उसमें कितना फिर कितना large cap small cap mid cap का वो रेशियो आप आपस में डिसाइड कर सकते हैं। सो, बहुत लोग one third one third one third डाल देंगे जैसे पच्चीस टका लार्ज कैप पच्चीस टका मिड कैप पच्चीस टका स्मॉल कैप कुछ लोग बोलते हैं मेरा रिस्क ज़्यादा है तो मैं ज़्यादा स्मॉल कैप मिड कैप ले सकता हूँ लार्ज कैप कम ले सकता हूँ। तो I am saying इसके बेसिस में आप अपना रेशियो डिसाइड कर सकते हैं।
जी बिल्कुल आ, कहते हैं कि आप अपने रिस्क एपेटाइट और अपने फाइनेंशियल एम के हिसाब से अपने जो भी पैसे हैं उसको एलोकेट कर सकते हैं अलग अलग तरह के Mutual Funds में। लेकिन हम आपसे ये जानना चाहेंगे, एक एग्जाम्पल के साथ अगर हम बात करें तो अगर वही 25 से 30 साल का व्यक्ति है और उसके पास दस हज़ार रुपये है सेविंग्स में और वो उसे इन्वेस्ट करना चाहता है, तो किस तरह के फंड्स में वो इन्वेस्ट कर सकता है, कैसे शुरुआत करे, क्या उसका डिवाइड होना चाहिए?
तो अगर वो पहली बार इन्वेस्ट करना जा रहा चाह रहा है और पहली बार इन्वेस्ट करेगा तो मेरा मानना है उसको डाइवर्सिफाइड Mutual Funds ढूँढने चाहिए जो अच्छे फंड मैनेजर्स हैं, जिनका अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है, उनका अच्छा ईएम है, उन्होंने पहले से ये साबित किया है कि उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, उन फंड्स के पास जाना चाहिए। मेरे हिसाब से दस हज़ार रुपए तो कुछ चार से पाँच फंड आइडेंटिफाई करने चाहिए। और चार से पाँच फंड आइडेंटिफाई किए तो ऐसा कर सकता है कि एक फंड, दो फंड लार्ज कैप के ले सकता है, दो मिड कैप के ले सकता है, एक स्मॉल कैप के ले सकता है। तो पाँच फंड्स के अंदर दो दो हज़ार रुपए का SIP दस हज़ार रुपए उसका इन्वेस्ट हो जाएगा इफेक्टिवली और सिंस इसमें large cap mid cap small cap सब में वो पार्टिसिपेट कर पा रहा है तो उसका नॉर्मल रिटर्न कुछ पंद्रह सोलह परसेंट के आसपास बन सकता है if you see the past performance के हिसाब से।
जी, आपने जिस तरीके से बताया ते-, अ, तीन से चार फंड्स में वो पैसे लगा सकते हैं। बहुत बार जो नए निवेशक होते हैं उनके मन में यही सवाल रहता है कि कितने फंड हाउसेस में वो पैसे लगाए, कितने फंड्स में वो पैसा लगाएँ, ताकि वो ऐसा ना हो कि अचानक से बहुत ज़्यादा, अ, फंड्स होने के कारण वो उसे ट्रैक करने में उन्हें मुश्किल आने लगे या कोई परेशानी हो। तो क्या, अ, किसी, अ, तरीके से कैपिंग भी करनी आपके हिसाब से ज़रूरी होती है अगर जो नए निवेशक हैं उनके लिए?
मैं कह रहा हूँ नया निवेशक हो या पुराना निवेशक हो, नंबर ऑफ फंड्स तो पक्का ही रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए, कैप तो लगाना ही चाहिए। बिकॉज अगर आपके पोर्टफोलियो में दस से मतलब ज्यादा फंड्स हो गए, फॉर एग्जांपल मेरे को लगता है कि आठ से दस फंड्स होने चाहिए मैक्सिमम किसी के पोर्टफोलियो में, क्योंकि वो उसको ट्रैक भी कर पाएगा, फिर कभी अपॉर्चुनिटी है कि उसको टॉप अप भी कर पाएगा।
हम्म। हम्म।
पर जैसे अगर ये फंड दस से ऊपर चले गए, मैंने बहुत क्लाइंट देखे हैं, बहुत इन्वेस्टर देखे जो बीस बीस पच्चीस पच्चीस फंड रन करते हैं, तो मोटा माटी मैंने देखा है कि वो जो बीस पच्चीस फंड रन करते हैं उनके जो चार पांच मेजर फंड होते हैं उन्हीं पे फोकस कर पाते हैं, बाकी उनको ध्यान में नहीं रहता है।
हम्म।
तो अगर उनकी परफॉर्मेंस खराब हुई तो उसको रिडीम करना चाहिए था, वो नहीं कर पाते हैं, या कभी अच्छी सिचुएशन है या मार्केट गिरा तो और ऐड करना चाहिए था, वो नहीं कर पाते हैं।
जी।
तो अगर आठ से दस फंड्स रहेंगे तो आपका ट्रैकेबिलिटी बेटर रहेगा, आपका अंडरस्टैंडिंग बेटर रहेगा, you are chances of getting more opportunities on that will be very high. तो आठ से दस फंड एक बहुत अच्छा पोर्टफोलियो साइज है इफेक्टिवली एक इन्वेस्टर के लिए, जिसके उस मिक्स के अंदर वो इन्वेस्ट कर सकता है for a longer period of time.
हम्म। जी। जी। आ, साथ
और ऐसा होता रहेगा कि एक दो फंड जो नॉट परफॉर्मिंग है उसको बाहर निकल गया, नया आ गया, पर आठ से दस ही रखना चाहिए किसी को।
जी बिल्कुल, अभी मेरे, अ, मैं यही सवाल पूछने वाली थी कि, अ, क्या Mutual Fund में प्रॉफिट बुकिंग, अ, भी की जा सकती है या करना आप कितना सही मानते हैं?
सो, देखिए, डिपेंड करता है कि प्रॉफिट बुकिंग किस लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और अगर आपका इंटरेस्ट ये है कि मैं बारह से चौदह या पंद्रह से सोलह बनाऊं ऑन डिफरेंट कैटेगरीज, तो प्रॉफिट बुकिंग करने की जरूरत क्या है? क्योंकि आइडिया ये बहुत ही मुश्किल है किसी को पता करना कि अभी प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा। और आप तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, अगर आप SIP रूट में हैं तो अगर मार्केट गिरा तो नई SIP वैसे भी लोअर एनएवी पे आ जाएंगी आपकी, तो ऑटोमेटिकली आपकी एवरेज प्राइसिंग या वैल्यू इंप्रूव ही होती जाएगी इन दैट सेंस।
हम्म।
तो आ, मेरे हिसाब से इन्वेस्टर को बियॉन्ड अ पॉइंट दिमाग नहीं लगाना चाहिए प्रॉफिट बुकिंग का, अगर उनका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है। एक दूसरा तरीका और देखने का है कि अगर आप एसेट एलोकेशन की बात करें, जो हम पहले भी बात कर रहे थे, और सपोज आपके एसेट एलोकेशन चाहिए पचास पचास, मान लीजिए इक्विटी की पचास पचास डेट की, एक आप चालीस पचास साल के पचास साल की उम्र के हैं, आपका पचास परसेंट इक्विटी में होना चाहिए, पचास परसेंट डेट में होना चाहिए। अब मानिए आपका पोर्टफोलियो साइज बढ़ गया, प्रॉफिट हो गया और आपका अब एलोकेशन सत्तर तीस हो गया है because of rise in equity price और राइज इन एनएवी। तो वो एक अच्छा टाइम है जहाँ आप वापस वो सत्तर टके को वापस साठ या पचपन के आसपास लेके आइए, उस पैसे को वापस डेट में डालिए, तो वो चेंजेस करने चाहिए, उधर प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। अदरवाइज अगर आपका लॉन्ग टर्म व्यू है तो नहीं करना चाहिए। एसेट एलोकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपके इक्विटी में अच्छे रिटर्न आए और आपका एसेट एलोकेशन चेंज हो रहा है उसके कारण, तो आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए।
जी, लॉन्ग टर्म की हम हमेशा बात करते हैं कि Mutual Fund में जब भी निवेश करें तो लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखें। ऐसे में लॉन्ग टर्म आप किस कितने साल को कह सकते हैं? अगर एक बार कोई पैसा लगाता है तो कम से कम कितने सालों तक उसे अपने पैसे को Mutual Fund में रखना चाहिए?
तो मेरे हिसाब से तो जो SIP के इन्वेस्टर्स हैं, जो Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हैं इक्विटी पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे फॉर एग्जांपल स्मॉल कैप और मिड कैप में आजकल काफी रुझान है, लोग काफी इन्वेस्ट कर रहे हैं स्मॉल कैप मिड कैप में, तो वहाँ तो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म कम से कम पाँच साल तो होना ही चाहिए।
हम्म।
पाँच साल से नीचे तो सोचना ही नहीं चाहिए निकलने से पहले, बिकॉज आप अलग अलग साइकिल में घुसेंगे तो नीचे भी आ सकता है, ऊपर भी आ सकता है। तो आप ऐसे ना हो कि आप नीचे जाए तो आप पैनिक करना शुरू कर जाएँ। तो अगर आप आपका पाँच साल का नजरिया रहेगा तो आप हमेशा कंफर्टेबल रहेंगे। तो पाँच साल का व्यू तो रखना ही चाहिए एक इन्वेस्टमेंट करने के लिए।
हम्म।
जी, अभी जैसा कि आपने बताया कि स्मॉल कैप और मिड कैप फंड्स में लोगों की रुचि है वो काफ़ी बढ़ रही है। हमने भी देखा कि 2023 में खास करके स्मॉल कैप फंड्स की अगर बात करें तो उसमें निवेशकों को अच्छा फ़ायदा भी हुआ और काफ़ी सारे निवेशकों ने इसमें पैसा भी लगाया। तो क्या आपको लगता है आगे भी स्मॉल कैप फंड में इसी तरीके की ग्रोथ की संभावना है? क्या स्मॉल कैप फंड 2024 में भी इसी तरीके से चलेगा?
सो देखिए, last year small cap mid cap ने स्मॉल कैप ने कुछ 41 परसेंट इकतालीस परसेंट का रिटर्न दिया है, मिड कैप ने कुछ छत्तीस परसेंट का रिटर्न दिया एवरेज। पर अगर आप इनका दस साल का एवरेज पकड़ेंगे तो स्मॉल मिड कैप उन्नीस टके के आसपास है, स्मॉल कैप इक्कीस टके के आसपास है। दैट इज माई अंडरस्टैंडिंग. कुछ थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। तो एवरेज तो रिटर्न वही आता है। अगर आप देखें, अब आप देखते हैं कि स्मॉल कैप मिड कैप में क्या फंडामेंटल है। आप इंडिया एज अ कंट्री को देखेंगे तो इंडिया में बहुत ही बड़ा मैन्युफैक्चरिंग का, सर्विसिंग का काफी ग्रोथ आ रही है इंडिया के अंदर। और जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस की कंपनी इंडिया में जो बहुत जगह फैल रही है, बन रही है, नई कंपनीज, नए बिजनेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो वो सब स्मॉल मिड कैप के एक्चुअली स्टॉक्स बन जाते हैं घूम फिर के, और इंडिया में उनमें बहुत ग्रोथ आने वाली है। तो क्या इकतालीस परसेंट का रिटर्न बनेगा अगले साल 2025 में आ, आ, या 2024 में, सॉरी 2024 में कहना मुश्किल है, बिकॉज लास्ट ईयर काफी ही ज्यादा एक्सेप्शनल रिटर्न आए हैं।
जी। हम्म। हम्म।
जैसे मैंने आपको बताया एवरेज उनका हाफ है मोटा माटी, तो वो तो बहुत मुश्किल है कहना। हो सकता है कम रिटर्न आए, उतना रिटर्न तो नहीं है। बट अगर आप लॉन्ग टर्म में देखेंगे स्मॉल कैप मिड कैप का, क्योंकि फंडामेंटली इंडिया में कंपनीज ग्रो कर रही हैं, इंडिया का जीडीपी ग्रो कर रहा है, उसके हिसाब से स्मॉल कैप मिड कैप में आपको हमेशा लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न जनरेट करेंगे।
जी, और भी हमने एक्सपर्ट से इस दौरान जब बात की तो उन्होंने भी यही कहा कि 2023 में स्मॉल कैप फंड्स ने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिया, फ़ायदा लोगों को पहुंचाया, लेकिन शायद एक बार जब उन्हें इतना फ़ायदा हो चुका है तो 2024 में उस लेवल पर उन्हें रिटर्न मिलने की संभावना थोड़ी कम हो जाती है। तो लेकिन फिर भी अगर लंबी अवधि में वो स्मॉल कैप फंड में निवेश करते हैं तो उन्हें प्रॉफिट तो मिलेगा ही, लेकिन जहाँ स्मॉल कैप फंड की बात आती है तो जितना उन्हें रिटर्न की खुशी होती है उतनी जोखिम भी उसमें ज़्यादा रहता है। तो ऐसे में थोड़ा सा उन्हें सचेत होकर और समझदारी के साथ आगे बढ़ना चाहिए। सर, यहाँ पर जैसे हम रिस्क और रिवॉर्ड फैक्टर की बात कर रहे हैं तो हम ये भी समझना चाहेंगे कि क्या स्मॉल कैप फंड के रिस्क को कम करने के लिए जो हमारे व्यूअर्स हैं जो अभी इनिशियल इन्वेस्टिंग फेज में हैं वो अपने एसेट एलोकेशन को लार्ज और मिड कैप में डिवाइड करने के बारे में कैसे सोच सकते हैं?
तो मेरे को लगता है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म फंडामेंटली पैसा बनाना है इक्विटी मार्केट्स में थ्रू Mutual Fund के रूट से तो हमेशा आपको डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो ही रखना चाहिए। डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो रखना चाहिए कि large cap mid cap small cap का कुछ कॉम्बिनेशन ही होना चाहिए हमेशा। आपके रिस्क एपिटाइट के, आपके रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी के हिसाब से आप स्मॉल कैप लार्ज कैप को ऊपर नीचे कर सकते हैं। पर अगर आप जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे फॉर एग्जांपल आप दस साल का रिटर्न देखिए लार्ज कैप का चौदह है मिड कैप का उन्नीस है और स्मॉल कैप का इक्कीस है। तो मिड कैप और स्मॉल कैप में कुछ बहुत ज्यादा ऐसा अंतर नहीं है, मतलब दो तीन परसेंट का ही, दो सौ तीन सौ बेसिस पॉइंट का ही फर्क आता है। तो हमेशा कॉम्बिनेशन होना चाहिए बिकॉज हमने बहुत सारे साइकिल ऐसे भी देखे हैं जहाँ स्मॉल कैप मिड कैप ने बहुत कम अंडर परफॉर्म किया है इफेक्टिवली। तो अगर आप कॉम्बिनेशन रखेंगे तीनों का मिला के तो आपका रिस्क रिवॉर्ड अच्छा हो जाएगा। एक तो ये है। सेकेंडली आपका माइंडसेट भी बैलेंस रहेगा बिकॉज अगर आपने कभी देखा कि स्मॉल कैप गिर गया बीस टके से तो आप पैनिक भी कर सकते हैं, आपको थोड़ा कंफ्यूजन भी हो सकता है कि मैंने गलती तो नहीं कर दी, मुझे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नहीं करना चाहिए था, उस टाइम आप रिडेम्पशन भी कर सकते हैं। तो अगर बैलेंस पोर्टफोलियो रहेगा तो आपका माइंडसेट भी बैलेंस रहेगा और उसके कारण आप लॉन्ग टर्म रख पाएंगे उसको, और लॉन्ग टर्म में रखने में तो आपका पैसा बनने वाला है बिकॉज कंपाउंडिंग का बहुत बड़ा इंपैक्ट होगा उसके कारण।
जी, मल्टी कैप और फ्लेक्सी कैप फंड्स के बारे में भी हम जानना चाहेंगे, जहां आप बता रहे हैं कि हम अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करें तो क्या उसमें मददगार साबित हो सकता है फ्लेक्सी कैप और मल्टी कैप फंड?
सो, हाँ, मतलब एक वो भी तरीका है आ, करने का। जैसे मल्टी कैप में तो सेबी का रेगुलेशन है कि आप तीनों कैटेगरी में पच्चीस पच्चीस टका आपको मिनिमम रखना ही पड़ेगा इफेक्टिवली ना। उसके बाद फंड मैनेजर का है कि वो बाकी कितना रखेगा। जैसे पच्चीस टका आपने small cap, mid cap, large cap में पचहत्तर परसेंट हो गया, अभी वो बाकी पच्चीस परसेंट स्मॉल कैप में ऐड करेगा, मिड कैप में ऐड करेगा, लार्ज कैप में ऐड करेगा, वो फंड मैनेजर का है। तो एक अच्छा तरीका है इन दैट सेंस कि आप rather going through multiple funds आप एक मल्टी कैप में कर लें। फ्लेक्सी कैप में ऐसा है कि फंड उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। फंड मैनेजर खुद डिसाइड कर सकता है कितना करना है। तो ऐसा हो सकता है कि मार्केट में स्मॉल कैप चल जाए, पर फ्लेक्सी कैप में अभी भी फंड मैनेजर ने लार्ज कैप में ज़्यादा एक्सपोजर ले रखा है। तो मेरा ये मानना है कि अगर आपको small cap mid cap large cap में करना है तो आइदर आप अपने सेलेक्टेड फंड्स के थ्रू कर सकते हैं small cap mid cap large cap में, या फिर आप मल्टी कैप के थ्रू भी जा सकते हैं। दोनों में ही मोस्टली आपको आ, आ, आपको वो एक्सपोजर मिल जाएगा small cap mid cap large cap का।
जी। दोनों ही जब हम बात करें मल्टी कैप और फ्लेक्सी कैप फंड की, तो दोनों में जो फंड हाउसेज हैं उनका एक अहम रोल होता है। ऐसे में हम देख रहे हैं कि लगातार कई नए फंड हाउसेज भी मार्केट में आ रहे हैं। नए इन्वेस्टर्स को उनमें इन्वेस्ट करने से पहले किस तरीके से ये जांच करनी चाहिए कि वो जिन फंड हाउसेज के थ्रू जा रहे हैं इन्वेस्टमेंट के रास्ते, वो उन्हें अच्छा रिटर्न देंगे, वो अच्छी तरीके से उन्हें गाइड कर पाएंगे। ऐसे में ट्रैक रिकॉर्ड वाले फंड्स पर दाव लगाना सही होगा या जो नए फंड हाउसेज हैं उनको भी चेक करने का कोई तरीका हो सकता है?
तो देखिए, अगर नया निवेशक है तो मेरा तो मानना है कि वो ऑलरेडी प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड वाले फंड्स के पास जाए और वो बेटर स्ट्रेटजी रहेगी उनके लिए। पर पर कोई पुराना निवेशक है जिन्होंने ऑलरेडी अच्छे फंड्स पे पैसा लगा रखा है, उनकी अच्छी ग्रोथ आई है, तो नए फंड में हमेशा देखा गया है कि कुछ कुछ नए नए आइडियाज भी मिलते हैं आपको। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में उन नए आइडिया की कमी है तो आप वो एनएफओ के थ्रू नया आइडिया लिया लिया जा सकता है। वाइल आप ये एनएफओ के थ्रू नया आइडिया सकते हैं, आप देख सकते हैं कि कौन कौन से फंड मैनेजमेंट, कौन कौन से फंड हाउसेज अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, और फिर आप उसके बेसिस में उसको सेलेक्ट भी कर सकते हैं वो फिर।
जी। अगर हम बात करें इस दौरान आपने काफ़ी, आपको काफ़ी साल का अनुभव है, तो ऐसे में आपने देखा होगा 2024 के हिसाब से हम आपसे जानना चाहेंगे किस सेक्टर्स पर फोकस इस दौरान है Mutual Fund हाउसेस का?
तो देखिए, मेरे को लगता है कि ये सेक्टर वाला कॉन्वर्सेशन काफी सिंपल नहीं है, कॉम्प्लेक्स है। और आ, मुझे लगता है कि इन्वेस्टर को वो अपने ऊपर ना लेके फंड मैनेजर को देना दिखा डिसाइड करना चाहिए कि इसको कौन से सेक्टर में इन्वेस्ट करना है, बिकॉज उनका फुल टाइम यही काम है, उनकी काफी अंडरस्टैंडिंग है, वो काफी चीजें को ट्रैक करते हैं, काफी सोच सकते हैं, काफी कंपनियों से मिलते हैं। तो रादर देन इन्वेस्टर डिसाइडिंग कौन से सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहिए, मुझे लगता है कि आप डाइवर्सिफाइड Mutual Fund लीजिए और जो फंड मैनेजर है वो small cap, mid cap, large cap में जनरली उन्हीं सेक्टर्स में एक्सपोजर लेगा, उन्हीं सेक्टर की स्मॉल कैप, मिड कैप को पकड़ेगा, लार्ज कैप को पकड़ेगा जहां उसको लगता है कि सेक्टर अच्छा ग्रो करने वाला है। तो ये decision rather investor taking on his own, because बहुत इन्वेस्टर्स को आइडिया भी नहीं होता, वो ऑलरेडी बहुत अपने काम में इतने बिजी रहते हैं। ये कॉल फंड मैनेजर को लेना बेटर रहेगा than investor taking the call, because fund manager की काबिलियत काफी ज्यादा है उसमें, उस डिसीजन को लेने के लिए।
जी।
जी, लेकिन यहाँ पर हम आपसे ज़रूर जानना चाहेंगे कि क्योंकि भारत की ग्रोथ स्टोरी में हम ये समझना चाहेंगे कि 2024 में किन सेक्टर्स का बड़ा रोल हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स हैं वो ना केवल Mutual Fund के थ्रू लेकिन मार्केट में भी अपने पैसे, share market में भी पैसे लगाते हैं, उनके कंपनियों में इन्वेस्टमेंट्स हैं। तो आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि 2024 के लिए किन सेक्टर्स पर फोकस रहने वाला है?
तो अगर आप सेक्टर्स का पूछ ही रहे हैं तन्वी जी तो मुझे लगता है कि तीन सेक्टर्स मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगते हैं। एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर काफी इंटरेस्टिंग लगता है बिकॉज गवर्नमेंट का काफी फोकस है और आप देख भी रहे हैं कितना काम चल रहा है रेलवेज में, हाईवेज में, which all are part of infrastructure, तो वो एक बहुत अच्छा सेक्टर है। सेकेंड है जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं या उनकी कंपनीज हैं उसमें भी काफी इंटरेस्ट आ रहा है और काफी उसमें ग्रोथ भी आई है और काफी उसके शेयर प्राइसेस बढ़े हैं लास्ट एक साल में। वो सेक्टर अच्छा ही लग रहा है बिकॉज गवर्नमेंट की policies are helping them to make become more efficient. और थर्ड है प्राइवेट बैंक्स काफी अच्छे लग रहे हैं बिकॉज काफी अच्छे वैल्यू पे हैं, उनकी बैलेंस शीट्स काफी क्लीन अप है। तो ओवरऑल ये तीन सेक्टर मुझे काफी अच्छे लगते हैं।
जी, चलिए एक बार फिर से Mutual Fund को लेकर अपनी चर्चा को जारी रखते हैं। Mutual Fund में निवेश करते वक्त क्या कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए हमारे व्यूअर्स को, वो हम जानना चाहेंगे।
तो एक तो ये सावधानी बरतनी चाहिए कि सिंस सबका रुझान स्मॉल कैप में है तो आप पूरा पैसा स्मॉल कैप में ना डाल दीजिए।
हम्म।
आपको मिक्स बनाना चाहिए large cap, mid cap, small cap का। एक सेकंड सावधानी ये रखनी चाहिए कि सारा पैसा इक्विटी में नहीं डालना चाहिए, combination of debt equity gold होना चाहिए, जो एसेट एलोकेशन की फिलोसफी है। थर्ड ये है कि आप उन्हीं फंड मैनेजर्स को, उन्हीं फंड हाउसेस को सेलेक्ट कीजिए जिनका प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है, एयूएम में उन्होंने अच्छा ग्रोथ दिखाया है। तो अगर आप ये तीन चीजें करेंगे तो मुझे लगता है कि मोटा माटी आपका एक अच्छा पोर्टफोलियो बन जाएगा। और आप उसको फिर सबसे इंपॉर्टेंट सावधानी ये है कि आप उसको फिर कंटिन्यू करिए कंसिस्टेंटली फॉर लॉन्ग टर्म, क्योंकि कंपाउंडिंग और लॉन्ग टर्म का बहुत बड़ा बेनिफिट होता है। जनरली मैंने देखा है कि लोग जल्दी निकल जाते हैं, उनको कोई कुछ बोल देता है तो जल्दी वो उनका माइंडसेट चेंज होता है, वो गलती ना कीजिए। तो ये चार चीजें दिमाग में रखिए।
जी, हम लगातार ये भी देख रहे हैं कि लोगों में जो फाइनेंशियल अवेयरनेस है वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है। कोविड के बाद से एक बड़ा हमने देखा ट्रांजिशन आया है। लोग अब ये समझ पा रहे हैं कि सिर्फ जो वो रेगुलर नाइन टू फाइव जॉब करते हैं उसमें अपने पैसे कमाने से बेहतर होगा कि वो कुछ ना कुछ साइड इनकम के तौर पर भी ज़रूर देखें और पैसे वहाँ से भी बनाएं। तो ऐसे में investment एक बहुत अच्छा नज़रिया है जो वो रख सकते हैं। फिक्स डिपॉजिट और ये सब में जो वो पैसे लगाते थे, अब वो जान चुके हैं कि जब वो मार्केट में पैसे लगाते हैं तो कंपाउंडिंग का उन्हें फ़ायदा मिलता है, उन्हें अच्छा इंटरेस्ट मिलता है और Mutual Fund तो इसमें सबसे सेफ ऑप्शन माना ही जाता है। ऐसे में अंत में हम अपने व्यूअर से एक चीज़ और ये भी कहना चाहेंगे कि जब भी आप अपने पैसों के investment की बात करें तो कोई वित्तीय सलाहकार से राय लेने के बाद ही करें, क्योंकि आप जब शुरुआत करते हैं तो आपके पास उतनी जानकारी नहीं रहती है। ऐसे में जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है वो आपकी सहायता कर पाएंगे, आपको एक बेटर तरीके से गाइड कर पाएंगे। और biz tak लगातार कोशिश तो करता ही है कि हम आपको एक्सपर्ट के जरिए, जैसा कि आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपको लगातार अपडेट देते रहें और आपको जितनी भी जानकारी है उसे अवगत कराते रहें। अंत में सर, आप कोई मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को?
नहीं तो आखिरी में यही मैसेज है कि एसेट एलोकेशन फॉलो कीजिए, बहुत ज़रूरी है। मैंने देखा कि बहुत सारे इन्वेस्टर वो मिस करते हैं। सेकेंड ये है कि खाली एक ही कैटेगरी में मत इन्वेस्ट कीजिए, कंबाइन कीजिए। diversification सबसे बड़ा अच्छा रिस्क मैनेजमेंट पॉलिसी भी है। और थर्ड ये है कि अपने माइंडसेट को ज़्यादा चेंज मत कीजिए, आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कीजिए। लॉन्ग टर्म में कंपाउंडिंग और ग्रोथ बहुत बड़ा वेल्थ क्रिएट कर सकता है। और जनरली देखा है कि वही गलती लोग करते हैं, तो ये तीन चीजें फॉलो करेंगे तो मुझे लगता है कि काफी पैसा कमा सकते हैं, काफी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं through mutual funds.
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे व्यूअर्स को इतनी अहम जानकारी देने के लिए। उसके आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Tanvi for inviting me, thank you very much.
उम्मीद है आपको हमारा ये इंटरव्यू सीरीज पसंद आ रहा होगा। अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही ऐसे ही बिजनेस जगत की ताज़ा तरीन खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे biz tak।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।